गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग क्लास वन हिंदी बुक का चैप्टर नंबर टू गोलू और भोलू रिवीजन करेंगे, क्योंकि हमारा हिंदी बुक सारा हम लोग ख़त्म कर चुके हैं चैप्टर सारा, इसीलिए अभी रिवीजन करेंगे क्वेश्चन आंसर सारा। प्रीवियस क्लास में हम लोग नंबर वन और नंबर टू कर चुके हैं रिवीजन। आज नंबर थ्री और नंबर फोर करेंगे तो हमारा चैप्टर टू खत्म हो जाएगा। नंबर थ्री देखो, दिए गए शब्द को शुद्ध करके लिखिए। गेहूं, यहाँ पे लिखा है गेहूं लिखा हुआ है, यहाँ पे ह पे एक चंद्र बिंदु का मात्रा लगेगा, गेहूं ऐसे लिखते हैं। देन पौधो, पौधे होगा। तैयार है, तैयार होगा, ऐकार, ठीक है। परत, परत का क्या होगा? परात होगा। रोटियां, रोटियां यहाँ पे चंद्र बिंदु लगेगा। खाऊंगा है, यहाँ पे होगा खाऊंगा, वहाँ पे चंद्र बिंदु लगेगा, खाऊंगा, ठीक है। नंबर फोर, सही वाक्य के सामने राइट तथा गलत वाक्य के सामने रॉन्ग का चिन्ह लगाइए। जो ठीक होगा वहाँ पे राइट लगाएंगे और जो गलत होगा वहाँ पे रॉन्ग लिखेंगे, ठीक है। क नंबर, गोलू और भोलू दो चूजे थे। गोलू और भोलू दो चूजे थे, यस ये राइट है, यहाँ पे राइट होगा। ख नंबर, भोलू माँ के साथ गेहूं के दाने बोने नहीं गया, ये रॉन्ग है क्योंकि भोलू माँ के साथ गेहूं के दाने बोने गया था। कौन नहीं गया था? गोलू ने, गोलू नहीं गया था क्योंकि गोलू बहुत आलसी था। गौ नंबर, भोलू ने गेहूं के दानों दाने अपने माँ के साथ निकलवाए, राइट। लाली मुर्गी ने दानों को पीसकर आटा बनाया। लाली मुर्गी ने गेहूं के दानों को पीसकर आटा बनाया, ये राइट है, यहाँ पे राइट होगा। वन नंबर, गोलू के साथ माँ ने गर्मा गर्म रोटियां खाई। गोलू के साथ माँ ने गर्मा गर्म रोटियां खाई थी क्या? नहीं, माँ ने भोलू के साथ गर्मा गर्म रोटियां खाई थी क्योंकि भोलू ने मेहनत की इसीलिए उसको गर्मा गर्म रोटियां मिली और गोलू को नहीं मिली, ठीक है। ये हमारा चैप्टर टू आज रिवीजन खत्म हो गया। फिर नेक्स्ट क्लास में हम लोग चैप्टर थ्री रिवीजन करेंगे। Thank you.